ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाखया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो ॐ विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री Krishna चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्तवृंद। हरे Krishna हरे Krishna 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे। हरे Krishna. तो अपनी अंतिम कुछ शिक्षाओं में भगवान ऋषभदेव अत्यंत महत्वपूर्ण शिक्षाएं देते हैं, उपदेश देते हैं। तो आगे वो कहते हैं, धृता तनुर उशती में पुराणी येनेह सत्वम परमं पवित्रम शमोदमः सत्यम अनुग्रहश्च तपस्तितिक्षव अनुभवश्च यत्र। <clears throat> Rishabhdev जी कह रहे हैं, धृता तनुर उशती में पुराणी येनेह। <clears throat> ये जो महान गुणवान ब्राह्मण है, इनके द्वारा मेरा जो सनातन शरीर है, सनातन यहां पे कहा है पुराणी, और भगवान का शरीर तनुर, इसका पोषण इन ब्राह्मणों के द्वारा होता है। <clears throat> हम लोग सब अपने शरीर का पोषण करते हैं। हम अपने शरीर का पोषण कैसे करते हैं? भोजन ग्रहण करके। भगवान का जो शाश्वत शरीर है, और भगवान के शरीर के बारे में ऋषभदेव जी क्या कह रहे हैं? उशती। उशती का मतलब होता है जिसमें कोई भी भौतिक लेश मात्र भी कलमश नहीं है।
हमारा शरीर भौतिक है, लेकिन भगवान के शरीर में भौतिकतावाद लेश मात्र भी नहीं है। भगवान का शरीर आध्यात्मिक है। ये पंचभूतों से भगवान का शरीर नहीं बना है। तो हमारा शरीर जो है, हम इसका पोषण कैसे करते हैं? भोजन ग्रहण करके, पानी पी करके हम अपने शरीर का पोषण करते हैं। भगवान कह रहे हैं इस भौतिक संसार में भी मेरा एक शरीर है, तनुर उशती में पुराणी, और इसका पोषण धृति, धृता, इसका पोषण जो है ये ब्राह्मण गण करते हैं। कैसे करते हैं और ये शरीर भगवान का कौन सा है, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। <clears throat> ये जो वेद हैं, ये जो पुराण है, ये जो हमारे शास्त्र हैं, इनको शब्द ब्रह्मा कहते हैं। ये भगवान का शब्द रूपी अवतार है। जैसे मंदिर में भगवान की जो विग्रह होती है, उस अवतार को क्या कहते हैं? अर्च अवतार। वो भगवान की अर्च अवतार है। और ये जो वेद हैं, पुराण हैं, शास्त्र हैं, ये जो उपनिषद हैं, ये सब क्या है? ये भगवान के शब्द अवतार हैं। शब्द के रूप में ब्रह्मन है, शब्द के रूप में ही भगवान है। तो ये भगवान का शरीर है इस भौतिक संसार में। अब ये ब्राह्मण गण जो हैं, भगवान के इस शरीर का शब्द रूपी ये जो शरीर है भगवान का, इसका पोषण ब्राह्मण गण कैसे करते हैं? ब्राह्मण जो है इन वेदों का पारायण करते हैं, इन वेदों का अध्ययन करते हैं। इनका अध्ययन करने के बाद में इनका सार समझते हैं और इनका सार समझने के पश्चात अनुग्रह के द्वारा, कृपा के द्वारा लोगों को भी समझाते हैं। इसलिए ब्राह्मण का एक बड़ा महत्वपूर्ण कर्म क्या है? पठन पाठन। वेदों का पठन करना और समझने के बाद में अपने जीवन में आचरण करने के बाद में लोगों को भी सिखाना, पाठन।
तो इसके द्वारा ये ब्राह्मण जो हैं, शब्द ब्रह्मा या भगवान का ये जो शास्त्र रूपी जो शरीर है, इसका ये पोषण करते हैं। तो इसलिए भगवान बता रहे हैं कि ये ब्राह्मण मुझे अत्यंत प्रिय क्यों है। ये जो गुणवान ब्राह्मण है, जो भगवान के श्रेष्ठ भक्त हैं, ये भगवान को अत्यंत प्रिय क्यों है? क्योंकि ये भगवान के जो शब्द हैं इनका पोषण करते हैं। और पोषण करने का मतलब क्या है? इनको समझना, इनको अपने जीवन में उतारना और बाकी लोगों को प्रदान करना। तो धर्म का रास्ता दिखाना, धर्म को समझना, ये तो बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। तो ये कार्य जो है इन गुणवान ब्राह्मणों का है। आगे भगवान क्या कह रहे हैं? भगवान कहते हैं इन गुणवान ब्राह्मणों में आठ श्रेष्ठ गुण होते हैं। आठ श्रेष्ठ गुण हैं। ये क्या क्या है? सत्वम परमम पवित्रम, सत्वम परमम पवित्रम। ये ब्राह्मण जो हैं सत्व गुण में रहते हैं। और कौन से सत्व गुण में? क्योंकि भौतिक संसार में जो है सत्व गुण में कई बार मिलावट होती है। शुद्ध सत्व गुण पाना बहुत मुश्किल है। कई बार हम लोग सत्व गुण में रहते हैं, लेकिन कई बार रजोगुण और तमोगुण का प्रभाव हमारे ऊपर पड़ जाता है। यानी थोड़ा सत्वगुण है लेकिन बाकी तमोगुण और रजोगुण का भी मिक्सचर है, उसका भी मिलन है। तो हमारा मन पूर्ण रूप से शुद्ध सत्वगुण में नहीं रहता है। ये जो शुद्ध सत्वगुण है, इसको भगवान ऋषभदेव क्या कह रहे हैं? सत्वम परमम पवित्रम, परम पवित्र सत्वगुण, बिल्कुल शुद्ध परम पवित्र सत्वगुण। तो परम पवित्र सत्वगुण में ये जो गुणवान ब्राह्मण है, ये इस गुण से प्रभावित है। तो हम पूछेंगे कि ठीक है भाई, हम रजोगुण से प्रभावित हैं, कोई व्यक्ति तमोगुण से प्रभावित है, कोई सत्वगुण से प्रभावित है, लेकिन ये जो ब्राह्मण गण है ये शुद्ध सत्वगुण से शुद्ध सत्वगुण से प्रभावित है। तो क्या अंतर होगा?
देखिए, जब तक रजोगुण, तमोगुण, सत्वगुण, जब तक इनका प्रभाव रहेगा तब तक हमारे जीवन में भगवान उनके दर्शन नहीं होते हैं और भगवान उदित नहीं होते हैं हमारे हृदय में। भगवान सबके हृदय में हैं, लेकिन हम भगवान को साक्षात तभी देख सकते हैं जब हमारा हृदय, हमारा मन पूर्ण रूप से शुद्ध सत्व गुण में होता है, तभी जाकर के हम भगवान को समझ सकते हैं। तो ये पहला गुण हो गया इन ब्राह्मणों का कि इनके जीवन के अंदर में, इनके जीवन का आधार, इन्होंने अपने जीवन को पूर्ण रूप से शुद्ध कर लिया है। सत्वम परमम पवित्रम। दूसरा, क्योंकि इनका जीवन पूर्ण रूप से शुद्ध है और उनके अंदर में क्या गुण आते हैं? शमः दमः सत्यम अनुग्रह च तपः तितिक्ष्व अनुभवश्च यत्र। और सात गुण भी बताए हैं। अगला गुण है क्षमा। क्षमा का मतलब होता है जिनका मन पूर्ण रूप से नियंत्रित है। अब हम देखते हैं हमारा मन तो बहुत चंचल है। भगवत गीता में अर्जुन भी बताते हैं चंचलम ही मनः Krishna, और अर्जुन उदाहरण देते हैं कि भगवान चंचल मन बिल्कुल उस प्रकार से होता है जैसे एक दीपक, अगर आप दीपक जला दें और वहां पर हवा चल रही है, क्या वो दीप स्थिर रहेगा? नहीं, वो हमेशा विचलित रहेगा, क्योंकि हवा के प्रभाव से वो हमेशा विचलित रहेगा। इसी प्रकार से हमारा मन इस प्रकार से अस्थिर है, विचलित रहता है। लेकिन ये जो गुणवान ब्राह्मण है, इन्होंने अपने मन को पूर्ण रूप से नियंत्रण में कर लिया है। हम अपने मन और अपनी इंद्रियों के दास हैं, और ये जो गुणवान ब्राह्मण हैं ये अपने मन और अपनी इंद्रियों के स्वामी हैं। इन्होंने उसको नियंत्रण में रखा है। तो पहला हो गया माइंड कंट्रोल, उन्होंने अपने मन को नियंत्रण में रखा है, इसको कहते हैं क्षमा। दमः, दमः का मतलब होता है अपनी इंद्रियों को पूर्ण रूप से उन्होंने काबू में रखा है।
भगवत गीता में बड़ा सुंदर उदाहरण दिया है। भगवत गीता में बताया है कि जो परम योगी होता है वो अपनी इंद्रियों को कैसे काबू में रखता है। तो उदाहरण दिया है, जैसे कछुआ होता है, टॉर्टाइज होता है, वो अपने अंगों को तभी बाहर निकालता है जब उसकी जरूरत होती है, या तो जमीन के ऊपर चलने के लिए या पानी में तैरने के लिए। अन्यथा जब भी कोई डेंजर होता है, जब भी कोई विपदा होती है, वो अपने अंगों को समेट करके रखता है और जब चाहिए तभी बाहर निकालता है। इसी प्रकार से ये गुणवान ब्राह्मण जो हैं अपनी इंद्रियों को पूर्ण रूप से काबू में रखते हैं। तो ये जो है तीसरा गुण। चौथा है सत्यम। सत्यम का असली मतलब होता है भगवान सत्य है और बाकी सब संसार में असत कहलाता है। तो जो व्यक्ति अपना जीवन न्योछावर कर देता है, डेडिकेट कर देता है सत्य के लिए, उसका जीवन सत्यवान है। और औपचारिक जीवन में भी जैसे हम झूठ बोलते हैं, लेकिन ब्राह्मण जो है वो सदैव सत्य कहता है, वो सदैव सत्य का ही आश्रय लेता है। और इसी प्रकार से वेदों का गलत अर्थ ना तो निकालता है और ना ही लोगों को बताता है। ये भी सत्य है। सत्य का मतलब है जो वेदों का सही अर्थ समझता है और लोगों को समझाता है। तो ये हो गया चौथा गुण। पांचवा अनुग्रहश्च। अनुग्रह, अनुग्रह का मतलब होता है कृपा। जिस व्यक्ति का मन शुद्ध है, जो व्यक्ति हमेशा भगवान की सेवा में लगा है, उसका मन करुणा से भरा रहता है, भगवान की भांति। जैसे भगवान सभी जीवों का उद्धार करने के लिए संसार में आते हैं, संभवामी युगे युगे, इसी प्रकार से भगवान का भक्त जो है इन जीवों को भगवान की शरण प्रदान करता है। ये उसकी अनुग्रह के कारण है। वो नहीं देख सकता है कि जीव जो है संसार में दुख भोग रहे हैं, वो उनको सुखी करना चाहता है। तो असली सुख कैसे प्रदान कर सकता है?
जब जीव को ज्ञान, आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, वो सभी प्रकार के अज्ञानताओं के दुख से दूर हो जाता है। हम जितने भी दुख भोग रहे हैं सब अज्ञानता के कारण है। अज्ञानता के कारण हम पाप कर्म करते हैं और उसके फलस्वरूप अनेकों प्रकार के कष्ट भोगते हैं। तो जब ज्ञान के द्वारा ये अज्ञानता चली जाती है तो हम सभी प्रकार के कष्टों से दूर हो जाते हैं। तो ये गुणवान ब्राह्मण जो हैं, लोगों को Krishna भावनामृत प्रदान करके, भगवत गीता भागवत का ये ज्ञान प्रदान करके ये उनके ऊपर अनुग्रह करते हैं, कृपा करते हैं। तो ये भी एक बड़ा महत्वपूर्ण गुण है। अगला है तपस। मनुष्य जीवन में तपस्या बहुत महत्वपूर्ण है। तपस्या के द्वारा हमारा जीवन शुद्ध होता है। जानवर तपस्या नहीं कर सकता है, लेकिन मनुष्य जीवन में हम तपस्या कर सकते हैं। कलयुग के अंदर में हमें कोई घोर तपस्या की जरूरत नहीं है। अगर हम सवेरे जल्दी उठ करके भगवान के नाम का जप करते हैं, हम शास्त्रों का अध्ययन करते हैं, भगवान का कीर्तन करते हैं, भगवान की कथाओं को सुनते हैं, ये छोटी सी तपस्या कलयुग में अगर हम कर लेते हैं तो हमारे जीवन का उद्धार हो जाएगा। तो ये गुणवान ब्राह्मण जो हैं ये तपस्वी होते हैं। तितिक्षा, तितिक्षा का मतलब होता है सहनशीलता। ये पेड़ की भांति सहनशील होते हैं। आप पेड़ को काट दो, आप पेड़ का सभी प्रकार का प्रयोग करते हैं, उसके पत्ते लेते हैं, फूल लेते हैं, फल लेते हैं, छाया भी लेते हैं, बाद में हम उसको काट भी देते हैं, लेकिन फिर भी पेड़ जो है कुछ नहीं कहता है। ये सहनशीलता है। तो इसी प्रकार ये गुणवान ब्राह्मण जो हैं, जब लोगों को अनुग्रह प्रदान करते हैं तो बहुत सारे लोग उनको कष्ट पहुंचा सकते हैं, लेकिन ये फिर भी सहनशीलता है। और अनुभवश्च, इनको आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति है। तो और आगे ऋषभदेव जी इस बारे में क्या बताएंगे, इसकी चर्चा हम अगली कथा में करेंगे। हरे Krishna.